ये फाल्तू का इगो इशू मेरे साथ करने की जूद नहीं है So, मनी करने का भारत की बेटी है और करनी सेना को भी उनका से योग देना चाहिए और ये फाल्तू का इगो इशू मेरे साथ करने की जूद नहीं है मैं किसी से माफी नहीं मांगूंगी माफी मैं कभी किसी चीज के लिए नहीं मांगती जितमें कोई गल्ती है नहीं दोने एक सवाल आपके फर्डिय। वैसे सीन में जैसे कि आप डुबाता निए पताया है। लेकिन उनका कहना है कि जो आपने बयान दिया था कि दिस्क्रार कर दीज़ी करनी से को उसके लिए आप माफी मांगें। अचाए किए आप माफिक तो आप क्या किछ ज़्यना चाहिए ayamaya करण दिया है कि उसमें कुछ भी ऐसा गलत नहीं 하 और उन्हें हमारा सेयोग देना चाहिए और फिल्म को जो है वो करना चाहिए विकरज वो हमारे भारत की बेटी है तो सब को मिलकर उस फिल्म को जो है आगे बढ़ाना चाहिए वो सिर्फ मेरी कोई रिष्टदार नहीं है वो पूरे देश की वो मेरे लिए वही है जो हम सब के लिए है तो मनी करने का भारत की बेटी है और करनी सेना को भी उनका से योग देना चाहिए और ये फालतू का इगो इशू मेरे साथ करने की जूट नहीं है इस फाल्तु का इगोईशू मेरे साथ करने की जूद नहीं है. मैं यहां पर किसी को सॉरी और यह कहने के लिए नहीं हूं. क्बीकाइत एंस पिर्फ स्थिर्फिंता है? पुल उनके लिए डेके बहुत जरूरी था के ये फिल्म इस फिलम का अन्रणी जन के साथ ने कमानना हो और सद्गुरु मेरे गुरु है और उनको आज तक मुझे जो भी हासल हुआ है मेरी जिंदगी में वो या तो गुरुओं की ही वज़ा से हुआ है मैं चाहे स्वामी वी वेक अनन्द हो उसके बाद में जब मैं अपनी जिंदगी कैसे मुकाम में थी जहां मुझे कुछ एकदम, मतलब मुझे लगा था, जैसे मैं बॉक्स में बंध हो गई हूँ, तब सद्गुरु मेरे जिन्दगी में आया और मुझे एक फिर से लगा कि नहीं, I am free now. So I think एक युवा के लिए बहुत जरूरी है, गुरू चाहे वो आपका कोई टीचर हो सकता है, आपके ममा हो सकता है, आपके पापा हो सकता है, आपकी बहन हो सकती है, आपका फ्रेंड हो सकता है, लेकिन एक ऐसा इनसान जिस पर आप विश्वास कर सके, बहुत ही किसमत वाले हो झालि योट क्षॉ अशुनी जी सुद्थ मैंे गल्कम प्रिक खॉड़ कंप मौholes झाल झाल